Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि आप कोई भी डॉक्यूमेंट को स्कैन कैसे करेंगे और स्कैन करने के बाद आप उसको इमेज और पीडीएफ में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए आप सबसे पहले प्ले स्टोर में चले जाइए। प्ले स्टोर में जाने के बाद आप सर्च जो रिजल्ट्स हैं यहाँ सर्च बार में फिल करिए cam scanner. हम cam scanner हेल्प से, इसकी ऐप की हेल्प से हम डॉक्यूमेंट को स्कैन करेंगे और आफ्टर स्कैनिंग आपको मैं बताऊंगा इसकी क्लैरिटी कितने अच्छे से होगी। फिलहाल इसको मैंने इंस्टॉल पहले से किया, डाउनलोड किया है, तो फिलहाल इसको मैं यहाँ से ओपन कर रहा हूँ। ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इसका इंटरफेस होगा। आपने क्या करना है, यहाँ पर जब ये ओपन हो जाएगा आपसे अगर परमिशन वगैरह मांगे तो आपने इसको परमिशन दे देनी है। आफ्टर गिविंग परमिशन जो नेक्स्ट इंटरफेस आएगा वो आप देखेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए ओपन हो रहा है। तो यहाँ पर जो भी आपसे परमिशन वगैरह मांगे आप अलाउ कर देंगे। तो फिलहाल यहाँ कैमरे पर मुझे क्लिक करना है स्कैन करने के लिए। तो यहाँ पर ये देखिए डॉक्यूमेंट आ रहा है। सो मैं इसको यहाँ से सिलेक्ट कर रहा हूँ और यहाँ से मैंने फ़ोटो क्लिक कर ली। तो ये देखिए इसको मैंने यहाँ जितना मुझे एरिया चाहिए यहाँ से मैंने पर्टिकुलर एरिया चूज़ कर लिया। और नीचे देखिए यहाँ से आप बैक आ सकते हैं, इसको रोटेट कर सकते हैं लेफ़्ट से राइट से, या ऑल कर सकते हैं। यहाँ से नेक्स्ट करेंगे हम। तो मैंने नेक्स्ट पर जब क्लिक किया तो ये देखिए पूरी यहाँ पर स्कैनिंग हुई और डॉक्यूमेंट की क्लैरिटी देखिए कितनी ज़्यादा होगी। अगर आप नॉर्मल कैमरे से क्लिक करेंगे तो इतनी क्लैरिटी नहीं आएगी जितनी अभी आई। आपको मैं एक बार इसको यहाँ से सेव कर लीजिए। उसके बाद सबसे नीचे आप देख रहे हैं यहाँ पर सेव आ रहा है टिक का ऑप्शन, तो मैंने सेव कर लिया। तो यहाँ पर देखिए इसको मैं जूम कर रहा हूँ, इसकी क्लैरिटी देखिए, क्लैरिटी आपकी फुल आएगी। नाउ अब सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आप ये जो आपने स्कैन किया यहाँ डॉक्यूमेंट, आप ऐसे मल्टीपल जो भी आपकी पूरी असाइनमेंट है या आपने कोई फ़ोटो कॉपी करनी है या कोई भी डॉक्यूमेंट स्कैन करना है, ऐसे उसको करके आप अब JPG में या PDF में कैसे कन्वर्ट करेंगे। यहाँ पर देखिए टॉप पर शेयर ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करिए। तो यहाँ से आप देखिए यहाँ से शेयर एज PDF कर सकते हैं, शेयर एज JPG कर सकते हैं, शेयर एज लॉन्ग इमेज कर सकते हैं, शेयर एज वर्ड कर सकते हैं। तो फिलहाल मुझे यहाँ शेयर एज PDF करना है, तो मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करने के बाद ये PDF में यहाँ कन्वर्ट हो गया है। तो आप यहाँ से इसको टॉप से शेयर करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शेयर लिखा है, शेयर पर मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर मीडिया चूज़ करेंगे जिसकी हेल्प से आप करना चाहते हैं शेयर। यहाँ से व्हाट्सएप पे भी आप इसको डायरेक्टली शेयर कर सकते हैं, जीमेल भी कर सकते हैं, टेलीग्राम कर सकते हैं। There are so many, नीचे आप देख सकते हैं ऑप्शंस हैं, कोई भी आपको इसमें से यूज़ करना आप कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ ईमेल कर रहा हूँ ये, तो मैंने यहाँ जीमेल पे क्लिक किया और यहाँ जो मेरी फ़ाइल है जिस भी पर्सन को भेजनी है उसका मैंने यहाँ ईमेल आईडी फिल किया। ईमेल आईडी फिल करने के बाद यहाँ से मैंने टॉप पर आप देख सकते हैं सेंड का आइकन आ रहा है और मैंने यहाँ जब सेंड पे क्लिक किया तो ये जो मेरी फ़ाइल है यहाँ से सेंड हो गया। आप देख भी सकते हैं नीचे आ रहा था सेंड मैसेज। तो ऐसे आप किसी भी फाइल को JPG और PDF में कन्वर्ट कर सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया। तो मैं आपको यही प्रेफर करूँगा, बहुत सारी ऐप्स आपको मिल जाएंगी प्ले स्टोर पर, लेकिन आप cam scanner का यूज़ करिए, काफ़ी अच्छा ऐप है और काफ़ी ज़्यादा यूज़र्स इसको यूज़ करते हैं। कोई भी आपको प्रॉब्लम आई इस ऐप को यूज़ करने में आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। सो जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, मैंने डॉक्यूमेंट को यहाँ स्कैन किया था, ये देखिए पर्टिकुलर एरिया मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। ये देखिए स्कैन किया तो नीचे आप देख सकते हैं ये जितना भी आपको पोर्शन है ये हैंडल्स आ रहे हैं, यहाँ पर प्लेस होल्डर्स आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज़ बैक आके डिस्कार्ड कर दीजिए। और यहाँ से देखिए बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शन है, आपने एक्सेल फाइल करनी है, फ़ोटो आईडी करनी है, OCR करना है, डॉक करना है, आईडी कार्ड करना है, बुक करनी है, क्वेश्चन बुक करनी है, बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शंस, आप कोई भी ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। डिपेंड करता है कि आपका जो डॉक्यूमेंट है वो कैसा है, आईडी कार्ड है, बुक है या सॉन है, उसके अकॉर्डिंग आप उसको स्कैन करेंगे और यहाँ से नेक्स्ट करेंगे। और बाकी सारी आपको मैंने प्रोसेस सारी करके बताई दी है। यहाँ पर फिल्टर्स लग गया है, कोई भी आप यहाँ से फ़िल्टर यूज़ कर सकते हैं अपनी नीड के अकॉर्डिंग। सो फ्रेंड्स ये सारी प्रोसेस करके देखिए। फिलहाल ये मैंने पेड वर्जन परचेज़ किया, लेकिन आप इसका यूज़ करेंगे आपको ट्रायल वर्जन मिलेगा। ट्रायल वर्जन में क्या होता है, आपका यहाँ पर लोगो आता है जब आप इसको स्कैन करते हैं। सो इसका फ़िलहाल जो लिंक है सॉफ्टवेयर का मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। और कोई भी आप प्रॉब्लम फेस करते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स ये प्रोसेस करके देखिए, if you face any problem comment box में कमेंट कीजिए। और साथ के साथ हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, सो that in future जो भी ऐसा लेटेस्ट अपडेट आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलता रहे।